चलो स्टार्ट करें। चलो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं CMA inter paper ten financial management का जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला, sorry CMA inter paper ten जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला पोर्शन है उसका रिवीजन सीरीज। आ, आज हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा पहला चैप्टर जिसका नाम क्या है, Leverage. अब देखो Leverage चैप्टर के अंदर में क्या था, ज्यादा नहीं है, तीन चार बात है। हमारा अप्रोच क्या रहेगा, पहले हम लोग फटाफट आ, सारे कंसेप्ट फॉर्मूला को हम रिवाइज करवाएगा और उसके बाद जो तुम लोग का सीएमए इंस्टीट्यूट के अंदर में जो क्वेश्चंस है वो मेरा ऑलरेडी इसमें जॉट डाउन किया हुआ है, वो हम लोग फटाफट सॉल्व करेंगे, ताकि हमारा बुक तो ऑलरेडी किया हुआ है, सीएमए इंस्टीट्यूट वाला बुक में कुछ और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा अगर अच्छा क्वेश्चन है वो भी हम लोग साथ साथ में कर लेंगे। तो देखो सबसे पहले आ, हमारे इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट देखो, और अगर ध्यान है तो बताना। आ, इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट में पहला लाइन स्टार्ट करेंगे सेल वैल्यू के साथ, माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट, मेरे को क्या मिलेगा कंट्रीब्यूशन, माइनस करेंगे फिक्स्ड कॉस्ट, क्या मिलेगा EBIT, full form earnings before interest and tax, earning before interest and tax. देखो नाम है earning before interest and tax, तो पहले यहां से क्या माइनस होने वाला है इंटरेस्ट, तब इंटरेस्ट माइनस कर दिए क्या बचेगा अर्निंग बिफोर टैक्स। अब आगे क्या माइनस करने वाले हैं टैक्स, अब क्या बचेगा अर्निंग्स आफ्टर टैक्स। अब अर्निंग्स आफ्टर टैक्स में से एक और चीज माइनस किया जाता है जिसका नाम है प्रेफरेंस डिविडेंड। लास्ट में क्या बचेगा आफेश। आफेश का फुल फॉर्म पता है क्या है, earnings available for equity share holder. Normal बात। अब मेरा क्वेश्चन उठता है सेल वैल्यू कैसे मिलेगा, वो क्वेश्चन में दिया रहेगा। अगर मान लो नहीं भी दिया हुआ है तो हम लोग आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं कैसे, कितना यूनिट बेचे इंटू कौन से रेट में बेचे, तो मेरे को मिल जाएगा सेल वैल्यू। अब जो मेरा वेरिएबल कॉस्ट है generally as a percentage of sale देगा, मान लो सेवेंटी परसेंट ऑफ सेल, तो सेल आया उसका सेवेंटी परसेंट निकालो। ये एक और तरीका है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे देगा, यूनिट देगा और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट देगा, तो जैसे यूनिट को मल्टीप्लाई करेंगे वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट से क्या मिल जाएगा वेरिएबल कॉस्ट, मिल गया कंट्रीब्यूशन। और मेरा फिक्स्ड कॉस्ट हमेशा दिया रहेगा आईबीआईटी। अब इंटरेस्ट का वैल्यू आइदर देगा या फिर वो, अब सोचो अपने आप इंटरेस्ट किसको देंगे जिससे लोन लिए। अब आइदर बोलेगा लोन या बोलेगा डिबेंचर, तो लोन या डिबेंचर का अमाउंट दे देगा, साथ में उसके इंटरेस्ट रेट दे देगा। मान लो लोन लिए पांच लाख का, इंटरेस्ट रेट है दस परसेंट, तो इंटरेस्ट का अमाउंट कितना आएगा पांच लाख रुपए के लोन पे दस परसेंट यानी पचास हजार। तो आइदर इंटरेस्ट देगा ये इंटरेस्ट को कैलकुलेट करने के लिए डिबेंचर एंड इंटरेस्ट रेट देगा, मेरे को मिल गया ईबीटी। अब जो टैक्स है ना ये हमेशा एक रेट की तरह देगा। तुम लोग तो टैक्स पढ़ लिया, तुम लोग टैक्स का चैंपियन है। मान लो टैक्स रेट दिया हुआ है तीस परसेंट, अब टैक्स रेट अगर दिया हुआ है तीस परसेंट तो यानी जितना प्रॉफिट कमाए थे टैक्स लगने वाला है उसके ऊपर में तीस परसेंट, तो ये as a percentage of EBT. EAT आया, माइनस करना है प्रेफरेंस डिविडेंड। प्रेफरेंस डिविडेंड किसको दिया जाएगा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को।
यानी मेरा जितना प्रेफरेंस शेयर कैपिटल था उसको मल्टीप्लाई करेंगे प्रेफरेंस डिविडेंड के रेट से, क्या मिल जाएगा प्रेफरेंस डिविडेंड का अमाउंट। तो ये था हमारा इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट। अब ना थोड़ा सा एक बार फटाफट हम लोग नंबर्स मेंटल मैथ से लगाना, ठीक है। आ, मान लो हमारा सेल वैल्यू है, एक बार सोचें तो क्या क्या ले, चलो। आ, मान लो सेल वैल्यू है, एग्जांपल दे रहे हैं दस लाख, ठीक। आ, मान लो मेरा वेरिएबल कॉस्ट दिया हुआ है, मेरा वेरिएबल कॉस्ट दिया हुआ है पचास परसेंट ऑफ सेल, तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट कितना आ जाएगा, दस लाख का पचास परसेंट पांच लाख, यानी पता है कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा, फाइव लाख। अब मेरा मान लो मेरा फिक्स्ड कॉस्ट एग्जांपल दे रहे हैं दिया हुआ है तीन लाख रुपया, यानी ईबीटी कितना आ जाएगा, दो लाख। मान लो मेरा इंटरेस्ट का वैल्यू दिया हुआ है एक लाख रुपया, तो मेरा ईबीटी कितना आ जाएगा, एक लाख। मान लो टैक्स का रेट दिया हुआ है पचास परसेंट, तो लास्ट में देखो प्रॉफिट कमाए एक लाख, इसका पचास परसेंट टैक्स दे रहे हैं, मतलब कितना दे रहे हैं पचास हजार, यानी पता है ईएटी कितना हो जाएगा पचास हजार। आ, एक बार पहले एग्जांपल को सिंपल रखने के लिए मान रहे हैं प्रेफरेंस शेयर्स नहीं है, आ, यानी यही मेरा आफिस तक आया हुआ है पचास हजार। चलो वेरी गुड। अब मेरा क्वेश्चन उठता है, आ, यहाँ पे डॉल एक वर्ड होता है, डॉल एक वर्ड होता है, डीएफएल एक होता है, डीसीएल, वो क्या है? देखो पहला बात, आ, DOL degree of operating leverage, degree of financial leverage, DCL degree of combined leverage, leverage का मतलब होता है रिस्क। अब मेरा अगला क्वेश्चन उठता है, एक इनकम स्टेट के अंदर, इनकम स्टेटमेंट के अंदर में रिस्क कौन लेकर आता है? मेरा फिक्स्ड कॉस्ट। आज जो खर्चा फिक्स्ड कॉस्ट है वही मेरा रिस्क है। कारण क्या, अगर बाई चांस सेल डबल होगा या उल्टा देखते हैं, मान लो सेल थोड़ा कम हो गया तो वेरिएबल कॉस्ट तो कम होगा, कंट्रीब्यूशन भी कम होगा, पर फिक्स्ड कॉस्ट उतना ही रह जाएगा, यानी वो मेरे लिए रिस्क है। सिमिलरली अब तुम लोग मेरे को ना इनकम स्टेटमेंट को देख के बताओ इसमें क्या क्या फिक्स्ड कॉस्ट है। सेल, वेरिएबल कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन तक फिक्स्ड कॉस्ट नहीं। पता है पहला फिक्स्ड कॉस्ट कौन सा है? ये वाला फिक्स्ड कॉस्ट। बताओ तो इंटरेस्ट का खर्चा वेरिएबल नेचर का होता है या फिक्स्ड? फिक्स्ड। तो ये मेरा एक और फिक्स्ड कॉस्ट। टैक्स वेरी करेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा टैक्स बढ़ेगा, प्रॉफिट गिरेगा टैक्स गिरेगा। आ, अगला बताओ प्रेफरेंस डिविडेंड का खर्चा क्या रहेगा? फिक्स्ड नेचर का। आ, यानी शॉर्ट मेरा बोलने का मतलब क्या है, पूरे इनकम स्टेटमेंट के अंदर में आया तीन फिक्स्ड कॉस्ट। पहला वाला जो फिक्स्ड कॉस्ट है ना, ये है ऑपरेटिंग नेचर का, क्योंकि ये मेरा डे टू डे ऑपरेशन में लगा। आ, जो मेरा इंटरेस्ट का खर्चा है और प्रेफरेंस डिविडेंड का खर्चा है, पता है ये दोनों क्या है? फाइनेंशियल नेचर का। आ, कारण क्या, क्योंकि हम लोग को पैसा फाइनेंस करना पड़ा था डिबेंचर वालों से या प्रेफरेंस शेयर वालों से, तभी तो ये फिक्स्ड कॉस्ट आया। तो देखो एक है मेरा ये वाला फिक्स्ड कॉस्ट, इसका कलर अलग कर दे। आ, एक है मेरा, एक और कलर करता हूं, कौन सा कलर करे, ऑरेंज।
और एक है मेरा ये वाला एंड ये वाला फिक्स कॉस्ट। यानी मेरा दो तरह का फिक्स कॉस्ट हो गया, एक ऑपरेटिंग नेचर का, अगला हो गया फाइनेंशियल नेचर का। एक बार के लिए ना हम लोग प्रेफरेंस डिविडेंड को भूल जाते हैं, एक बार बिना प्रेफरेंस डिविडेंड के काम चलाते हैं। आ तो क्वेश्चन उठता है हमारे डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage का फॉर्मूला क्या है जो ऑपरेटिंग रिस्क को मेजर करे। ऑपरेटिंग रिस्क कौन लेकर आया? ये वाला फिक्स कॉस्ट। तो क्वेश्चन उठता है इसका फॉर्मूला क्या बनेगा? इसके लिए ठीक ऊपर में क्या था? कंट्रीब्यूशन। आप बताओ इसके नीचे में क्या आया? ईबीआईटी। तो फॉर्मूला क्या बनेगा? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। ये है डॉल का फॉर्मूला। आप मेरा अगला सेम लॉजिक लगाते हुए तुम लोग ना फाइनेंशियल Leverage का फॉर्मूला बताना। एक बार के लिए मानते हैं खाली यही फाइनेंशियल कॉस्ट है, बताओ इसके ऊपर में क्या? ईबीआईटी। बताओ इसके नीचे में क्या? ईबीटी। तो फॉर्मूला क्या बनेगा? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी। तो मेरा फाइनेंशियल Leverage का फॉर्मूला आया ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी। आ मेरा अगला क्वेश्चन उठता है कंबाइंड Leverage क्या होने वाला है? कंबाइंड Leverage क्या होता है? कंबाइंड Leverage क्या होता है? डॉल इनटू डीएफएल। तो देखो डॉल का फॉर्मूला निकाले थे कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, और डीएफएल का फॉर्मूला निकाले थे ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी। और ये नहीं पता इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। और ये हम लोग हमेशा मेजर किसमें करते हैं? टाइम्स में। डन। आ, एक काम करें, एक और फटाफट ना हम लोग जरा कैलकुलेट करते हैं इधर में डॉल डीएफएल कितना आया। तुम लोग एक बार अपने आप कैलकुलेट करेगा तीनों नंबर। आ, डॉल आने वाला है 2.5, कुछ बच्चे बोल रहे हैं, मुझे भी कैलकुलेट करने दो। आ, मेरा कंट्रीब्यूशन 5 लाख आ डिवाइडेड बाय ईबीआईटी 2 लाख, तो 5 लाख बाय 2 लाख कितना होता है? 2.5 टाइम्स। आ मेरा अगला क्वेश्चन उठता है डीएफएल का फॉर्मूला क्या है? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी, तो 2 लाख बाय 1 लाख क्या आ जाएगा? 2 टाइम्स। आ मेरा अगला क्वेश्चन उठता है डीसीएल का फॉर्मूला क्या? दो तरीका, आइदर डॉल इंटू डीएफएल कर तो 2.5 इंटू 2 5। ये अगला तरीका है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी कर, तो 5 लाख बाय 1 लाख कितना हो जाएगा? 5 टाइम्स। यहां तक क्लियर है? अब पता है जितना ज्यादा ऑपरेटिंग Leverage रहेगा उतना ज्यादा ऑपरेटिंग रिस्क रहेगा। आज जितना ज्यादा फाइनेंशियल Leverage रहेगा उतना ज्यादा फाइनेंशियल रिस्क रहेगा। आज जितना ज्यादा कंबाइंड Leverage रहेगा उतना ज्यादा कंबाइंड रिस्क रहेगा। और एक कंपनी का टारगेट हमेशा क्या रहता है तुम लोग बताओ? रिस्क ज्यादा से ज्यादा लेकर चले या कम से कम? कम से कम, तो वो चाहेगा Leverage कम से कम रहे। अब एक बार ये तीन नंबर आया, अगला क्वेश्चन उठता है तीन नंबर दर्शाता क्या है, ये तीन नंबर क्या इंडिकेट करता है। अब अगला बात ना थोड़ा ढंग से सुनना, फिर बाकी झमेला नहीं है चैप्टर में। सुनो, कौन आया है? आ, अब हम चाहेगा ना, अब अगला नंबर ना तुम लोग थोड़ा मेरे को कैलकुलेट करके थोड़ा हेल्प करना। अब मान लो अगर हम बाई चांस बोले कि हमारा सेल ना नेक्स्ट ईयर बढ़ने वाला है ट्वेंटी परसेंट, अगर हम बाई चांस ये बोले कि मेरा सेल ट्वेंटी परसेंट बढ़ने वाला है तो देखो पहला सेल सेल वैल्यू था दस लाख, अब अगले साल अगर ये बीस परसेंट बढ़ जाएगा तो पता है अगले साल ये वैल्यू कितना हो जाएगा, दस लाख का बीस परसेंट ऐड करो कितना हो जाएगा, बारह लाख। अगर अब सेल वैल्यू बीस परसेंट बढ़ रहा है तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी बीस परसेंट बढ़ेगा। आज यानी जो पांच लाख रुपया था वो पांच लाख में बीस परसेंट बढ़कर क्या बन जाएगा, पांच लाख का बीस परसेंट ऐड करो, मतलब मिलाकर छह लाख शायद, है ना। आज यानी पता है मेरा कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा, छह लाख। अब हम चाहेगा अगला आंसर बुद्धि लगा के बताना, बताओ फिक्स्ड कॉस्ट का वैल्यू तीन लाख की जगह क्या हो जाएगा। ध्यान देना फिक्स्ड कॉस्ट तो फिक्स्ड है, यानी क्या रहेगा तीन लाख। आ, यानी मेरा ईबीआईटी कितना हो जाएगा, तीन लाख। अब बताओ इंटरेस्ट जो एक लाख लगता था वो क्या होगा, बताओ इंटरेस्ट वेरी करेगा या फिक्स्ड नेचर का है? ये फिक्स्ड नेचर का है, यानी पहले अगर एक लाख था तो अभी भी लगेगा एक लाख, यानी पता है मेरा ईबीटी कितना आ जाएगा, दो लाख। अब टैक्स तो देना पड़ेगा पचास परसेंट, पहले एक लाख कमाई तो एक लाख का पचास परसेंट दिए, अब दो लाख कमाई तो दो लाख का पचास परसेंट देगा, मतलब कितना, वन लाख, यानी ये कितना आया, वन लाख। ठीक है यहां तक। अब मेरा क्वेश्चन उठता है, हम लोग इनकम स्टेटमेंट इस तरीके से बना तो लिए, इसको बताने का क्या एक शॉर्टकट था? बिल्कुल था। आ, शॉर्टकट क्या था, वो था ये। आ, ये हम लोग एक टॉपिक पढ़े थे एनालिसिस ऑफ Leverage, उसके अंदर में बताया था। सुनो अब एक बार, पता है अगर सेल बढ़ता है बीस परसेंट तो वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ेगा बीस परसेंट, यानी मेरा कंट्रीब्यूशन भी बढ़ेगा बीस परसेंट। पर सिंस मेरा देखो यहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट रह गया सेम, सिंस मेरा फिक्स्ड कॉस्ट रह गया सेम, यानी ईबीआईटी जो, यानी जो ईबीआईटी है वो बीस परसेंट से ज्यादा बढ़ेगा। Sale twenty, variable cost twenty, contribution twenty, पर अगर फिक्स्ड कॉस्ट सेम है तो उसका जो अगला ईबीआईटी आएगा वो ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा बढ़ेगा। आ क्वेश्चन उठता है कितना ज्यादा बढ़ेगा, वही कौन बताता है, डॉल। सिंस मेरा फिक्स्ड कॉस्ट सेम था और फिक्स्ड कॉस्ट का नेचर ऑपरेटिंग नेचर का था, तो सिंस ये ऑपरेटिंग नेचर का था तो हमारे कंट्रीब्यूशन के बीस बढ़ने पे हमारा ईबीआईटी कितना बढ़ने वाला है ये कौन बताएगा, डॉल। डॉल कितना लिखा हुआ है, टू पॉइंट फाइव टाइम्स। पता है ये क्या इंडिकेट करता है कि अगर सेल चेंज होता है वन तो वेरिएबल कॉस्ट भी वन, कंट्रीब्यूशन भी वन, पर मेरा फिक्स्ड कॉस्ट देखो सेम रह गया, यानी ईबीआईटी वन से ज्यादा। क्वेश्चन उठता है कितना, जितना डॉल था, तो ये कितना है टू पॉइंट फाइव। यानी अगर एक परसेंट के अगेंस्ट में ये टू पॉइंट फाइव परसेंट बदलता है तो बताओ हम तो बीस परसेंट चेंज किया था, एक के अगेंस्ट में टू पॉइंट फाइव है, यूनिटरी मेथड लगाना, एक के अगेंस्ट में टू पॉइंट फाइव है तो बीस परसेंट के अगेंस्ट में क्या आएगा, बीस इंटू टू पॉइंट फाइव, calculate करो कितना आएगा, बीस इंटू टू पॉइंट फाइव, फिफ्टी परसेंट या पचास परसेंट, यानी जितना मेरा पहले ईबीआईटी था ना वो पचास परसेंट बढ़ जाएगा। तो दो लाख का पचास परसेंट करो क्या होता है? एक लाख। तो देखो जैसी दो में एक जोड़े क्या मिल गया? तीन लाख। ठीक, अब अगला, सिंस मेरा ईबीआईटी आया 2.5 परसेंट चेंज, अब इंटरेस्ट तो सेम रह गया, यानी ईबीटी इससे भी ज्यादा बढ़ेगा। क्वेश्चन उठता है इससे भी ज्यादा कितना बढ़ेगा, ये कौन बताएगा? देखो इंटरेस्ट फाइनेंशियल नेचर का था, यानी यहां से यहां तक कौन पहुंचाने वाला है? फाइनेंशियल Leverage, जो क्या था? टू टाइम्स। यानी अगर ये वन बदलता तो ये टू बदलता, पर भाई ये तो 2.5 बदला था, तो एक के अगेंस्ट में दो है, एक के अगेंस्ट में दो है, तो 2.5 के अगेंस्ट में क्या आएगा? 2.5 इंटू दो, टू पॉइंट फाइव इंटू दो पता है कितना होता है? फाइव। अब लगाओ बुद्धि, ये एक के अगेंस्ट में 20 था तो पांच के अगेंस्ट में 20 इंटू पांच सौ हो जाएगा, यानी 100 परसेंट चेंज होने वाला है। तो अगर एक लाख रुपए को 100 परसेंट बढ़ाएंगे तो एक लाख प्लस एक लाख कितना हो जाएगा? दो लाख। तो एक बार ना वापस से सरल भाषा में बात करें तो देखो यहां पर हुआ क्या, सारा हम गंदगी मिटा कर रुको, बहुत गंदगी फैलाता हूं। यानी हुआ क्या, तुम लोग बस खाली ये तीन नंबर देख के ना मेरे को आंसर देना, ठीक है। अगर मान लो हम बोले सेल चेंज होता है वन परसेंट, तो वेरिएबल कॉस्ट भी कितना चेंज होगा? वन। आ, यानी कंट्रीब्यूशन भी वन। आ, फिक्स कॉस्ट चेंज होगा क्या? आ, यानी ईबीआईटी वन से ज्यादा चेंज होने वाला है। क्वेश्चन उठता है कितना, ये बताओ कौन सा Leverage बताएगा? डॉल, जो कितना था 2.5। अब अगला इंटरेस्ट भी मेरा रहेगा सेम, यानी मेरा ईबीटी उससे ज्यादा चेंज होगा। बताओ ये कौन बताएगा? डीएफएल। डीएफएल कितना है? टू, तो एक के अगेंस्ट में दो है तो 2.5 के अगेंस्ट में क्या आएगा? 2.5 इंटू दो पांच। अब मेरा टैक्स भी बढ़ेगा पांच, ईएटी भी बढ़ेगा पांच। तो देखो यहां से यहां तक डीसीएल बताया, यहां से यहां तक डॉल ने बताया, ये बताया डीएफएल, और ये टोटल कौन बता रहा है? डीसीएल। ठीक, अब एक आंसर देगा। अगर मान लो हम बोले सेल चेंज हुआ 25 परसेंट, तो बताओ वेरिएबल कॉस्ट कितना चेंज होगा? 25। आ कंट्रीब्यूशन भी कितना चेंज होगा? 25। आ पर फिक्स कॉस्ट तो सेम रह जाएगा। क्या मेरे को बताएगा ईबीआईटी कितना चेंज होगा? वन के अगेंस्ट में 2.5 था तो 25 के अगेंस्ट में क्या आएगा? 25 इंटू टू पॉइंट फाइव। एक बार कैलकुलेट करो कितना आने वाला है ये, 62.5 परसेंट। अब मेरा इंटरेस्ट सेम है, यानी ये ईबीटी उससे ज्यादा बढ़ेगा। क्वेश्चन उठता है कितना बढ़ेगा? एक के अगेंस्ट में पांच था तो 25 के अगेंस्ट में क्या आने वाला है? 25 इंटू पांच।
125 और आगे हमेशा क्या चलेगा? 125। आ, यानी पता है डॉल को कैलकुलेट करने का एक मासूम फॉर्मूला था कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, डीएफएल के लिए था ईबीआईटी बाय ईबीटी, डीसीएल के लिए था कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी। इसको कैलकुलेट करने का एक और तरीका है कि कितना परसेंट मेरा चेंज होता है EBIT due to percentage change in sale, कितना परसेंट चेंज होता है EBIT due to percentage change in sale. सोचो ना अपने आप, सेल वन हुआ तो वेरिएबल कॉस्ट भी वन, कंट्रीब्यूशन भी वन, फिक्स कॉस्ट सेम है, यानी ईबीआईटी वन से ज्यादा। कौन बताया था? डॉल बताया था। सिमिलरली अगर हम लोग डीएफएल का बात करें तो ईबीआईटी के बदलने पे आखिरी लाइन कितना बदलता है ये कौन बताता है? डीएफएल। तो डीएफएल क्या बता रहा है? ईबीआईटी के चेंज होने पे आखिरी लाइन जो लास्ट में ईपीएस निकालते हैं वो कितना चेंज हो रहा है ये बताता है डीएफएल। और पता है डीसीएल क्या बताएगा? सेल के चेंज होने पे आखिरी लाइन कितना बदला। तो इनकम स्टेटमेंट को दो पार्ट में तोड़ देना, सेल से ईबीआईटी तक डॉल ने बताया, ईबीआईटी से आखिरी लाइन तक डीएफएल ने बताया, सेल से आखिरी लाइन तक डीसीएल ने बताया। डन। अब ये मेरा सारा बात खत्म। अब अगर बाई चांस क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर आ जाए तो इससे फर्क क्या आता है ये हम लोग जानेंगे पांच मिनट बाद। आ, अब एक छोटा छोटा सा बात देखो, आ, एक वर्ड होता है पीवी रेशियो, और ये फॉर्मूला देखो मत, मेरे को बताओ आ पीवी रेशियो का फॉर्मूला क्या? आ contribution divided by sale into hundred. अब मान लो अगर हम बाई चांस बोले पीवी रेशियो सेवेंटी परसेंट, अगर हम बाई चांस बोले पीवी रेशियो सेवेंटी परसेंट, इसका ऑटोमेटिकली मतलब है सेल अगर सौ रुपया है तो कंट्रीब्यूशन सत्तर रुपया है, यानी बताओ ऑटोमेटिकली वेरिएबल कॉस्ट कितना आ जाएगा? थर्टी। इसीलिए क्या बोलते हैं PV ratio plus variable cost का परसेंटेज मिला के सौ। ये हम लोग मार्जिनल कॉस्टिंग में जाने थे रिश्ता नंबर वन, याद है दो रिश्ता बना था, रिलेशनशिप, पढ़ाई वाला रिलेशनशिप तो याद नहीं है। आ, ये हुआ हमारा पहला बात, पीवी रेशियो वाला बात। आ, मेरा अगला क्वेश्चन उठता है earnings per share, EPS. Earnings per share हम लोग हमेशा किसके व्यू पॉइंट से निकालते हैं? इक्विटी वाले के लिए। पता है इक्विटी वाला एक कंपनी का ओनर है, उसको क्या मिलेगा? जो लास्ट में बच गया वो ओनर का है। आ, एक सेकेंड, तुम लोग देखें इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट बताओ तो पहला लाइन माइनस क्या मिलेगा? कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स्ड कॉस्ट क्या मिलेगा? ईबीआईटी माइनस क्या मिलेगा? माइनस टैक्स क्या मिलेगा? ईएटी माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड क्या मिलेगा? आफेश। यानी लास्ट में बचा आफेश तो ओनर को मिलेगा आफेश। तो अर्निंग्स पर शेयर क्या आएगा? उसको क्या मिला? आफेश। पर भाई मेरे को निकालना है अर्निंग्स पर शेयर, पर शेयर तो डिवाइड पता है किससे करेंगे? नंबर ऑफ इक्विटी शेयर, तो क्या मिल जाएगा? ईपीएस। अब वही अगर by chance return on equity निकालने बोलता है, ये निकालते हैं परसेंटेज में कि इक्विटी वाला कितना परसेंट कमाया, तो ये मिला तो उसको आफेश ही है, और डिवाइडेड बाय कितना रुपया लगा के जो इक्विटी शेयर होल्डर ने अपना पैसा लगाया था, परसेंटेज के लिए इंटू सौ। तो अर्निंग्स पर शेयर बोलेगा डिवाइड होगा नंबर ऑफ शेयर। अगर रिटर्न परसेंटेज में निकालना है तो डिवाइड करेंगे कितना रुपया लगाया उस पर कितना कमाया। एक टर्नओवर रेशियो होता है, ये हमारे इस चैप्टर में कभी-कभी काम आता है। ये मेरे एक ठो गुरु मंत्र दिया हुआ था। दुनिया में कोई भी टर्नओवर रेशियो आए, दुनिया में कोई भी टर्नओवर रेशियो आए, हर टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला होता है टर्नओवर डिवाइडेड बाय वो। अगर हम बाई चांस बोले असेट टर्नओवर रेशियो, फॉर्मूला क्या होगा? Turnover divided by asset. अगर मान लो हम यहाँ पे बोलता टोटल, नहीं, अगर मान लो यहाँ पे बोलता फिक्स एसेट टर्नओवर रेशियो, तो पता है फॉर्मूला क्या होता? Turnover divided by fix asset, और टर्नओवर का मतलब सेल वैल्यू होता है। अगर हम बाई चांस बोलता है current asset turnover ratio, formula क्या होता? Turnover divided by current asset. तो ये एक फॉर्मूला जो हमको कभी-कभी बीच में काम पड़ता है। अगला बात, हाँ थोड़ा सा देखिए तुम लोगों में कितना बुद्धि है, भगवान का बहुत दिया हुआ है, थोड़ा टेस्ट करना है। अब मान लो ईबीटी माइनस टैक्स होता है ईएटी, ठीक है, एक और ऊपर का नहीं लिख रहा है। मान लो हमारे क्वेश्चन में ना ईएटी दे दिया है, मान लो एग्जांपल देते हैं 140, और मान लो टैक्स रेट दिया हुआ है 30%, तो क्या तुम लोग बैक कैलकुलेशन करके ईबीटी निकाल पाएगा? निकाल पाएगा? लोग अपना हथियार ले चुके हैं, कैलकुलेटर, बैक कैलकुलेशन करना है। कुछ लोग का आंसर आया 182, कुछ लोग का आंसर आया 200। मेरे को पता था यहाँ गलती होगा। सुनो, आ, एक बात बताओ, तुम लोग 30% किस, किस चीज का कैलकुलेट कर दिया 140 का? हाँ, आ, एक बात बताओ, जब टैक्स देते हैं तो किस पर देते हैं, कितना प्रॉफिट कमाया गया था? प्रॉफिट तो ये कमाए थे, नहीं वही तो कैलकुलेट करना है, <laughs> उसके तो दिया ही नहीं है, वही तो कैलकुलेट करना है। आ, यानी मान लो sale minus variable cost, contribution minus fixed cost, EBIT minus interest, EBT तक आ गया। अब ये जो ईबीटी आया टैक्स तो इसी पर देंगे, तभी तो ईएटी आएगा। तो जब टैक्स रेट 30% दिया है वो तो इस पे रहेगा, इस पर थोड़ी रहेगा। अब तुम बोलेगे ये तो दिया ही नहीं है। अगर बाई चांस जीवन में अटको कुछ नहीं करना, वो सब पूरा याद है, एक्स को याद करना। तो एक तरीका है एक्स को याद कर लो। तो अगर मान लो ये एक्स होता तो एक्स का 30% क्या आता, 0.3x, आ, यानी इसमें से टैक्स दिए, अब मेरा क्या बचेगा, this minus this 0.7x, जो किसके बराबर है 140 के। सॉल्व करना एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा 200। यह है पहला तरीका।
ठीक। आ, एक और तरीका क्या होता है, आ, मान लो ईबीटी का वैल्यू सौ रुपया था तो उस पर टैक्स देना पड़ता तीस परसेंट, मतलब तीस, यानी ईएटी क्या बचता सत्तर, तो ये भैया सेवेंटी के बराबर है तो हंड्रेड का वैल्यू क्या, तो ये क्या था एक सौ चालीस है सेवेंटी के बराबर, तो हंड्रेड का वैल्यू क्या दो सौ। आ, यानी ऐसे बोलते थे one forty divided by point seven, सत्तर बाय सौ पॉइंट सेवन होता है। और एक बात बोले पॉइंट सेवन आया कैसे, वन माइनस पॉइंट थ्री। और एक बात बोले ये पॉइंट थ्री क्या है, पता है ये पॉइंट थ्री क्या है, टैक्स। आ, यानी ये क्या था one forty divide by one minus tax. तो एक छोटा सा बात, कोई भी अगर बाई चांस आफ्टर टैक्स दिया रहे, देखो ये आफ्टर टैक्स है, कोई भी वैल्यू अगर आफ्टर टैक्स दिया रहे, मेरे को निकालना है बिफोर टैक्स, कुछ नहीं करना, आप डिवाइड किससे कर देंगे, वन माइनस टैक्स रेट से, तो ये अपने आप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, बिफोर टैक्स। यहां तक का काम खत्म। आप प्रेफरेंस शेयर के आने पे क्या बदलाव आता ये हम बताते हैं एक मिनट बाद। पहले हम लोग फटाफट कुछ कुछ नंबर्स कैलकुलेट करते हैं। तो एक काम करें, एक बार अभी हम जितना बताया एक बार फटाफट रिवाइज करें। आप बताओ, आप पहले इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट था sale minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus interest EBT minus tax EAT minus preference dividend क्या मिलेगा आफेश। बताओ अर्निंग्स पर शेयर निकालना है, अर्निंग्स पर शेयर आफेश divided by number of equity shares. अगर मान लो मेरे को निकालना है रिटर्न ऑन इक्विटी, आफेश divided by equity share capital percentage के लिए इंटू सौ। अब एक बात बताओ, इस पूरे के पूरे इनकम स्टेटमेंट में तीन फिक्स्ड कॉस्ट है, एक ये, एक ये, एक ये, तीनों का नेचर बताओ। ऑपरेटिंग नेचर का कौन सा है? आ, ये मेरा ऑपरेटिंग नेचर का, आ, इसका नेचर क्या है? फाइनेंशियल। इसका नेचर क्या है? फाइनेंशियल। तो ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट क्रिएट करता है ऑपरेटिंग रिस्क, आ, जो मेजर करता है ऑपरेटिंग Leverage. फॉर्मूला क्या बनेगा? Contribution by EBIT. Financial वाले का फॉर्मूला क्या बनेगा? EBIT by EBT. Preference dividend आने पे क्या होता है हम बताया नहीं अभी तक। आ, ये तो आया डॉल डीएफएल, डीसीएल होता है डॉल इंटू डीएफएल या सीधा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी। आ, इसको करने का एक और तरीका था परसेंटेज वाला तरीका। आ, सेल अगर वन चेंज होगा, वेरिएबल कॉस्ट भी वन होगा, कंट्रीब्यूशन भी वन होगा, फिक्स कॉस्ट सेम, यानी ईबीआईटी वन से ज्यादा, मान लो दो, तो ये कौन बता रहा है? डॉल। तो इसका फॉर्मूला क्या है, कितना परसेंटेज चेंज होता है ईबीआईटी में due to percentage change in sales. अब ये अगर दो परसेंट चेंज हुआ है, इंटरेस्ट सेम है, यानी ईबीटी दो से ज्यादा, मान लो तीन, फिर आगे ये हमेशा चलता रहेगा तीन। आ क्वेश्चन उठता है दो के बदलने पे तीन बदला, ये कौन बताता है? डीएफएल। तो कितना परसेंटेज चेंज हुआ ईबीटी में या ईएटी में या ईपीएस में due to percentage change in EBIT. यानी सीधा सीधा सेल से ईबीआईटी तक डॉल ने पहुंचाया, ईबीआईटी से लास्ट में डीएफएल और सेल से लास्ट में डीसीएल।
डन। अब एक काम करते हैं, फटाफट करते हैं कुछ कुछ क्वेश्चन। ये आप लोग के सारे स्टडी मैट का क्वेश्चन है, तुम लोग के सीएमए इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट। अब यहाँ पे ना फॉर्मेट टॉर्मेट बनाने नहीं बैठ जाएँगे, रिवीजन कर रहे हैं तो फटाफट सेल में लिखेंगे S, V C, C, F C, EBIT ऐसे कर करके। आप तुम लोग एक बार अपने आप ट्राई करेगा। आ, कैलकुलेट करना है डॉल, अगला डीएफएल, अगला डीसीएल, आ इस टेबल से। आ, तीन फॉर्म है के एल एम, कितना यूनिट बनाया दिया हुआ है, फिक्स्ड कॉस्ट पता है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट पता है, इंटरेस्ट पता है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट पता है। आ, अपने आप सोचो मेरा इनकम स्टेटमेंट का पहला लाइन क्या होता है, सेल वैल्यू। तुम लोग तो सेल वैल्यू कैसे आएगा? आ, यूनिट दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया हुआ है, क्या मिल जाएगा सेल वैल्यू। हम लोग काम करते हैं, हम लोग के का ही करते हैं, एल और एम तो एग्जैक्ट अपने आप हो ही जाएगा, तो फालतू में तीन चीज करके क्या फायदा, खाली के का करते हैं। बाजू में लिखते हुए चले हम। आ, हमारा सेल वैल्यू तुम लोग बताओ कितना आएगा, वो लिख देगा। आ, साठ हजार इंटू पॉइंट सिक्स कितना आएगा, थर्टी सिक्स थाउजेंड। आ, माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट, तुम लोग बताओ वेरिएबल कॉस्ट कितना आएगा। आ, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट है पॉइंट टू, एक यूनिट का पॉइंट टू तो साठ हजार का साठ हजार इंटू पॉइंट टू कितना आ जाएगा, बारह हजार। आ, यानी कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। सही है ना यहां तक? आ, माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट जो हमेशा दिया रहेगा, कितना है सात हजार, यानी ईबीआईटी आ जाएगा सत्रह हजार। आ, माइनस करेंगे इंटरेस्ट वो दिया हुआ है चार हजार, यानी ईबीटी कितना आ जाएगा तेरह हजार। अगर बाई चांस हमारे क्वेश्चन में टैक्स देता तो जरूर माइनस करते, नहीं दिया तो मन से थोड़ी माइनस कर देंगे, तो इनकम स्टेटमेंट खत्म। पहला कैलकुलेट करना है डॉल, अगला डीएफएल, अगला डीसीएल। फटाफट हम चाहेंगे आप लोग स्वयं कैलकुलेट करने का प्रयास करें। आ, डॉल डीएफएल डीसीएल हम चाहेगा फटाफट एक बार कैलकुलेट करो अपने आप। आ, डॉल का फॉर्मूला क्या आने वाला है, फिक्स्ड कॉस्ट के ऊपर में कंट्रीब्यूशन, उसके नीचे ईबीआईटी, तो चौबीस हजार बाई सत्रह हजार जो आने वाला है वन पॉइंट वन पॉइंट फोर वन। आप बताओ ये हम कैसे लिखे, परसेंटेज में लिखे, रुपीज में लिखे या टाइम्स में लिखे? टाइम्स में क्या है वन पॉइंट फोर वन टाइम्स। अगला मेरे को कैलकुलेट करना है डीएफएल। आ, वो आएगा ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी, तो सत्रह डिवाइडेड बाय तेरह आने वाला है वन पॉइंट थ्री जीरो सेवन आ गया, तो वन पॉइंट थ्री वन कर देते हैं राउंड ऑफ। अब डीसीएल के लिए एक तरीका कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी कर दो, या अगला तरीका डॉल इंटू डीएफएल कर दो, एक ही बात है। आ, इसका पता आंसर कितना आ जाएगा? जाएगा one point eight five times. Clear है यहां तक? आ, तो हमारा पहला क्वेश्चन खत्म। एग्जैक्ट ऐसी फर्म एल और फर्म एम का भी हो सकता है, वो कोई जरूरत नहीं करने का। एक क्लियर है ना यहां तक? अब अगला करते हैं क्वेश्चन नंबर दो। अब धीरे धीरे क्वेश्चन का जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी वो बढ़ेगा। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर दो, हमारा अगला question. A firm has sale value of दस लाख, ठीक है, आ वेरिएबल कॉस्ट सात लाख, परफेक्ट, आ फिक्स्ड कॉस्ट है दो लाख, गजब, एंड डेट दिया हुआ है। कोई बताएगा डेट माने क्या? आ डिबेंचर है, बताओ डिबेंचर है पांच लाख का, उस पर टेन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, इससे क्या मिलेगा? इंटरेस्ट कितना आएगा? पांच लाख का दस परसेंट पचास हजार, बस इतना ही दिया है। कैलकुलेट करना है डॉल डीएफएल डीसीएल, ये तो इजीली हो जाएगा, इतना तक करो। फिर उसके बाद वाला क्या करना है वो जानते हैं दो मिनट बाद। जल्दी जल्दी फटाफट, घबराने से कुछ नहीं होगा, घबराने से कुछ नहीं होगा। नहीं जैसे ना रिवीजन क्लास के पहले हम ये वाला डाल देगा पीडीएफ भी ग्रुप में, ताकि तुम लोग के लिए इजी रहे। एक सेकंड बस देख लेते हैं क्वेश्चन। आ, एक बार कैलकुलेट करना डॉल डीएफएल डीसीएल अगर तुम लोग को आता है तो। सेल वैल्यू है दस लाख, वेरिएबल कॉस्ट है सात लाख, कंट्रीब्यूशन आया तीन लाख, फिक्स्ड कॉस्ट है दो लाख, यानी ईबीआईटी आया एक लाख, सॉरी एक लाख, इंटरेस्ट का वैल्यू कितना था पचास हजार, यानी ईबीटी कितना आया है पचास हजार। ये सब रुपीज इन लाख लिखा। आ, कैलकुलेट करें डॉल डीएफएल डीसीएल, मेरा डॉल आने वाला है three divide by one, three times.
आ, मेरा डीएफएल आएगा EBIT divide by EBT, one divide by point five कितना आएगा? टू टाइम्स। और डीसीएल क्या आएगा? Three into two six times. तो यहां तक तो इजी था। अब देखो अगला लाइन क्या लिखा है, if the firm wants to double its EBIT, आ, मेरा कंपनी सोच रहा है कि काम करते हैं हम लोग अपना ईबीआईटी के वैल्यू को डबल कर देते हैं, यानी जो अभी वन चल रहा था वो डबल कर देते हैं, तो वन का डबल क्या होता है? टू। चलो बहुत अच्छा बात है। तो how much of a rise in sale would be needed on a percentage basis? बोलता है बताओ कितना परसेंट सेल बढ़ाना पड़ेगा कि जो मेरा ईबीआईटी डबल होगा। पता है कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आए करने का दो तरीका है। पहला तरीका उल्टा इनकम स्टेटमेंट बनाओ, क्वेश्चन हो जाएगा। तो पहले एक बार उल्टा बनाते हैं। ईबीआईटी है दो, बताओ तो फिक्स्ड कॉस्ट यहां पे दो था, इधर भी क्या रहेगा? फिक्स्ड कॉस्ट तो सेम रहेगा दो, यानी उल्टा चल के बताओ तो कंट्रीब्यूशन क्या बन जाएगा? ये आ जाएगा चार। अब एक बात बताओ, अब ऑब्वियस सा बात है मेरा जब कंट्रीब्यूशन चेंज हुआ तो पक्का सेल बढ़ा होगा, तो वेरिएबल कॉस्ट सेम तो नहीं रहेगा। अब यहां पे ना यूनिटरी मेथड लगा सकते हैं हम लोग। कैसे लगा सकते हैं? जब कंट्रीब्यूशन तीन था तो सेल था दस रुपया, तो अगर कंट्रीब्यूशन चार होगा तो सेल वैल्यू क्या होगा? तो जब कंट्रीब्यूशन था थ्री तो सेल वैल्यू था टेन, यानी कंट्रीब्यूशन के वन होने पे सेल कितना आएगा? टेन बाई थ्री। यानी अगर कंट्रीब्यूशन चार हो रहा है तो सेल पता है क्या आएगा? टेन बाई थ्री इंटू चार। एक बताओ ना कितना आएगा? थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक। और मेरा वेरिएबल कॉस्ट क्या आ जाएगा दोनों के बीच का बैलेंसिंग फिगर, अगर तुम लोग कैलकुलेट करेगा तो ये आ जाएगा थर्टीन पॉइंट थ्री माइनस चार, nine point three three, thirteen plus three, ये था नाइन पॉइंट थ्री थ्री और यह है चार। आ मेरे को निकालने क्या बोला है, कितना राइज इन सेल हुआ ऑन परसेंटेज। आ यानी पहले सेल वैल्यू था दस, अब ये थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री हो गया, आ, यानी बताओ कितना रुपया बढ़ रहा है, थ्री पॉइंट थ्री थ्री। आ मेरे को निकालना है कितना परसेंट बढ़ा, तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री बढ़ाना है डिवाइडेड बाय पहले कितना था दस, परसेंटेज के लिए इंटू सौ। अगर आप लोग कैलकुलेट करोगे तो ये पता है कितना आ जाएगा, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री percent. पता है ये एक तरीका है, आ, इसको करने का एक शॉर्टकट था, बताए क्या? परफेक्ट, सही बोली। आ, देखो यहाँ पे मेरा ईबीआईटी बदल रहा था और बोला बताओ कितना सेल चेंज हुआ, तो याद है इनकम स्टेटमेंट में सेल से ईबीआईटी तक डॉल पहुंचाता था, ईबीआईटी से लास्ट लाइन डीएफएल पहुंचाता था और सेल से लास्ट लाइन डीसीएल पहुंचाता था। तो ईबीआईटी पहले एक था, अब वो दो हो गया, यानी एक रुपया और बढ़ गया, डिवाइडेड बाय पहले एक ही रुपया था यानी ईबीआईटी सौ परसेंट बढ़ा। तो याद करो डॉल को कैलकुलेट करने का एक और तरीका क्या था, percentage change in EBIT Divided by percentage change in sale. और डॉल हम लोग कितना कैलकुलेट किया था? थ्री। और मेरा ईबीआईटी कितना परसेंट चेंज हो रहा है? एक की जगह दो रुपया हुआ, यानी एक रुपया चेंज हो रहा है, डिवाइडेड बाय पहले एक था इंटू सौ, कितना आएगा? सौ परसेंट। तो ये था सौ percent divide by percentage change in sale. तो पता है मेरा परसेंटेज चेंज इन सेल कितना आ जाएगा? दिस, ये गया इधर, बताओ तो सौ डिवाइडेड बाय थ्री क्या होता है? Thirty three point three three, ये क्या है? Thirty three point three three. यानी हम दोनों तरीका बता दिए कि एग्जाम में फॉर्मूला याद ना भी रहे, घबराना मत, उल्टा चलना। क्या बात है, क्या बात है, हमारा कंसेप्ट सारा रिवाइज करना हो चुका है। हम लोग तीसरा क्वेश्चन में हैं, कितना खुश है। ऐ समझ में आया ना ये वाला चीज? आ, अगला करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। देखा हम लोग अच्छा अच्छा क्वेश्चन में पहुंच गए हैं। अब करना क्वेश्चन, आ हा हा, क्वेश्चन थ्री तो और अच्छा है, क्योंकि कारण क्या है अच्छा होने का, इसके अंदर में ना एक मार्जिनल कॉस्टिंग का भी कंसेप्ट हम जोड़ दिया। अच्छा हाँ, एक अच्छा चीज बोली आ, वैसे एक अच्छा चीज ये अच्छा बताई, मेरे को याद दिलाई। आप पता है डॉल का कभी कभी क्वेश्चन में ना तुम लोग को मार्जिन ऑफ सेफ्टी दे देगा। आ कभी कभी क्वेश्चन में मार्जिन ऑफ सेफ्टी दे देगा तो तुम लोग ना पहले एक बार का डर जाएगा, पेपर पलट के देखेगा ये कॉस्ट है या एफएम। ये एफएम का एक क्वेश्चन है पर कभी कभी मार्जिन ऑफ सेफ्टी दे देगा। तो अगर बाई चांस कभी क्वेश्चन में मार्जिन ऑफ सेफ्टी दे तो डॉल हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं one divided by margin of safety. पहला बात, इसका डेरिवेशन क्या था वो सब हम लोग जाने थे, अब डिराइव फिराइव नहीं करेंगे रिवीजन क्लास में, टू द पॉइंट बात। आ, एक और चीज बताओ, देखिए तुम लोग को याद है क्या, अगर हम बाई चांस पूछे ब्रेक इवन पॉइंट यूनिट्स में, ये कॉस्टिंग का क्वेश्चन है, अगर हम बाई चांस पूछे ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला यूनिट में, थोड़ा बहुत याद है, ब्रेक इवन पॉइंट वो पॉइंट है जहां पे कंपनी का ना प्रॉफिट आया ना लॉस, यानी कंपनी खाली एक ही चीज पे कर पाया, पता है वो एक ही चीज क्या पे कर पाया है, फिक्स कॉस्ट। और एक बात बताओ, दुनिया का सारा पेमेंट कहां से होता है, सेलिंग प्राइस से होता है या कंट्रीब्यूशन से होता है? आ, याद करो, मान लो एक स्टूडेंट I मेरे को आठ हजार छह सौ पचास दी, पर इन्हीं पे मेरा वेरिएबल कॉस्ट लग गया मान लो सोलह सौ पचास, यानी नेट में मेरे को कितना रुपया कंट्रीब्यूट कर रही है, खाली सात हजार। तो मेरे को निकालना है, एक जन देता है अगर सात हजार और मान लो मेरा फिक्स्ड कॉस्ट है फोर्टी टू थाउजेंड, तो कितने स्टूडेंट लगेंगे, फोर्टी टू थाउजेंड बाई सात हजार छह, तो यही तो ब्रेक इवन पॉइंट आया। फॉर्मूला क्या था, fix cost divided by contribution per unit. एक क्विक रिकैप, ठीक। आ, ये क्विक रिकैप क्यों करवाया, हमारा क्वेश्चन थ्री में काम आएगा। जरा देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन।
X corporation has estimated for a new product its break even point at 2000 unit. भाई बीपी दिया हुआ है 2000 यूनिट, और बीपी का फॉर्मूला भी हम जस्ट बताया था, बताओ क्या था? Fixed cost divide by contribution per unit. BP दिया है 2000, अब इन दोनों में से कुछ तो एक चाहिए। If the items are sold for rupees 14 per unit, selling price दिया है 14 per unit. Uh, the cost accounting department has currently identified variable cost of 9 per unit. अरे वाह, बताओ क्या मिल जाएगा? सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया है 14, मेरा वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दिया है 9, आ, यानी बताओ इन दोनों से क्या मिल जाएगा? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 14 माइनस 9 कितना होता है? 5, तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आया 5। आ, यानी पता है इससे मेरे को अपने आप क्या मिल जाएगा? फिक्स्ड कॉस्ट कितना आएगा? 2000 इंटू पांच, दस हजार। अब ये क्वेश्चन नॉर्मल है, कैलकुलेट करना है खाली ऑपरेटिंग Leverage. कब? अगर हम 2500 यूनिट बेच रहे हैं और 3000 यूनिट बेच रहे हैं, तो इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे दो हेडिंग के साथ, 2500 में एंड 3000 में। पहला line sale value, selling price 14 per unit पता है, यूनिट से मल्टीप्लाई कर दिए। माइनस करेंगे variable cost, variable cost per unit पता है, यूनिट से मल्टीप्लाई कर दिए, आ गया कंट्रीब्यूशन। माइनस करेंगे फिक्स्ड कॉस्ट, देखो जो जस्ट अभी निकाले, क्या मिलेगा? ईबीआईटी, मेरे को दोनों में डॉल मिल जाएगा। ट्राई करो, ट्राई करो, घबराओ नहीं, घबराओ नहीं, घबराओ नहीं। क्या बात है, हम लोग तो अलग ही स्पीड में फटाफट क्वेश्चन कर रहे हैं। आपका नाम क्या है? प्रद्युम, प्रतीम, प्रतीम जी कहाँ रहते हैं आप? सब ठीक है, चलो इतना दूर से है। आ, एक, आ, क्या निकाला ये? ये कौन से यूनिट्स में निकाला? दोनों यूनिट्स में अलग अलग आएगा। अच्छा ठीक है। आ, एक है 2500 यूनिट, एक है 3000 यूनिट। जगह ही नहीं मेरे पास, हम कहाँ निकाले?
फिर तुम लोग कुछ देख नहीं पाएगा ना क्वेश्चन। और सेल वैल्यू कहता है एक यूनिट का 14, तो 2500 का 2500 इंटू 14 जो आने वाला है कितना बोला, 35,000। और यहाँ पे 3000 इंटू 14 कितना आने वाला है, 42,000। माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का 9 है तो 2500 का और 3000 इंटू 9 27,000। यानी मेरा कंट्रीब्यूशन आएगा 12,500 और ये आएगा, माइनस करना है फिक्स्ड कॉस्ट जो कितना था 10,000। यानी पता है मेरे को क्या मिल जाएगा, ईबीआईटी 2500 एंड 5000। आ, मेरे को ओनली डॉल कैलकुलेट करना है जो हम लोग आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। तो बारह पांच सौ बाय पच्चीस सौ फाइव टाइम्स, पंद्रह हजार बाय पांच हजार three times. Question three done. Question four में एक जबरदस्त वाला तड़का है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और हम चाहेगा ना इसका आंसर भी तुम लोग शायद दे देगा, बस थोड़ा एक्स्ट्रा बुद्धि लगाना पड़ेगा, एक टू एक्स्ट्रा बुद्धि। The following information is available for PKJ and company. वाह वाह वाह। ईबीआईटी दिया हुआ है ग्यारह लाख बीस, ईबीटी दिया है तीन लाख बीस, फिक्स्ड कॉस्ट दिया है सात लाख। आज यानी इनकम स्टेटमेंट का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है पर बिखरे बिखरे में दिया हुआ है, टुकड़े टुकड़े में दिया हुआ है। मुझे सारे टुकड़े को एक साथ जोड़ के समेटना है। निकालने क्या बोला है जरा देखो, कैलकुलेट करना है percentage change in EPS. EPS माने last line. If the sales are expected to increase by 5%, अगर सेल 5% चेंज होता है तो बोलो ईपीएस कितना परसेंट चेंज होता है। तुम लोग बताओ ये कौन सा Leverage बताएगा, आर डॉल बताएगा या डीएफएल बताएगा या डीसीएल बताएगा? डीसीएल। तो पहले मेरे को अगर डीसीएल पता चल जाए ना तो ये पार्ट करने में लगेगा मेरे को एक मिनट। अब मेरा अगला क्वेश्चन उठता है डीसीएल कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था? जाने तुम लोगों को डीसीएल कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था? आ, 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 क्या नाम है, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी था या ईबीआईटी बाय ईबीटी था या कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी था, क्या था? Contribution divided by EBT. अब मेरा फोकस क्या है, पहले डीसीएल निकालते हैं। एक बार डीसीएल मिल गया तब तो मेरा ये वाला पार्ट आराम से हो जाएगा। अब ईबीटी तो शायद देखो दिया हुआ है, आइदर प्रॉफिट बिफोर टैक्स बोले या अर्निंग बिफोर टैक्स बोले, दिया हुआ है तीन लाख बीस। अब मेरा क्वेश्चन उठता है कंट्रीब्यूशन कहां है? आ कंट्रीब्यूशन कैसे मिलता है? इनकम स्टेटमेंट को याद करो, sale minus variable cost contribution. अब भैया क्वेश्चन में ना सेल पता है ना वेरिएबल कॉस्ट पता है, पर कंट्रीब्यूशन कहां से आएगा? घबराओ मत, आगे देखते हैं। कंट्रीब्यूशन के बाद माइनस क्या करते हैं? फिक्स्ड कॉस्ट। क्या मिलता है? ईबीआईटी। और एक बात बोले, और एक बात बोले, एक बात बोले, अब मिल जाएगा। सही बोल रही है, बैक कैलकुलेशन करके। ईबीआईटी देखो दिया हुआ है ग्यारह लाख बीस, आ, फिक्स्ड कॉस्ट देखो दिया हुआ है सात लाख, आ, यानी मेरे को कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा। आ, एक बार कैलकुलेट करें कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा, थोड़ा बुद्धि लगाओ। ये है ग्यारह लाख बीस, ये है सात लाख, यानी पता है कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा, अट्ठारह लाख बीस हजार। तो कंट्रीब्यूशन आया अट्ठारह लाख बीस। एक बार मेरे को क्या तुम लोग डीसीएल कैलकुलेट करके बताएगा कितना आएगा, फाइव पॉइंट, ये आएगा फाइव पॉइंट सिक्स नाइन टाइम्स। ठीक, अब एक बार परसेंटेज के टर्म्स में बात करें, आप ये 5.69 टाइम्स क्या इंडिकेट करता है कि अगर सेल 1% चेंज होगा, डीसीएल है, अगर सेल 1% चेंज होगा तो बताओ ईबीआईटी 5.69 चेंज होगा, डीसीएल है तो ईबीआईटी 5.69 चेंज होगा या आखिरी लाइन 5.69 चेंज होगा? आखिरी लाइन, तो आखिरी लाइन में क्या आता है, ईपीएस ही तो आता है, लास्ट में ईपीएस निकालते हैं। आ, यानी एक मिनट कुछ गड़बड़ कर दी, एक सेकेंड कुछ आ, यानी मेरा डीसीएल जो आया 5.69, ये क्या इंडिकेट करता है, आ, सेल अगर 1% चेंज होता है तो जो मेरा आखिरी लाइन ईपीएस है वो कितना चेंज होता है, 5.69। एक बात बताएगा, अगर मान लो ये डॉल होता 5.69, एग्जांपल अगर ये डॉल होता 5.69 तो हम क्या लिखता, सेल 1% चेंज हुआ तो बताओ 5.69 क्या चेंज हुआ, ईपीएस हुआ या ईएटी हुआ या ईबीटी हुआ या ईबीआईटी हुआ या क्या हुआ, ईबीआईटी लिखते, पर यहां पे तो डीसीएल निकाला है तो सेल 1 चेंज होता है तो ईपीएस 5.69। अब असली में सेल कितना चेंज हुआ है, 5%, तो एक के चेंज होने पे 5.69, तो 5 के चेंज होने पे क्या आएगा, 5 इंटू फाइव पॉइंट सिक्स नाइन। आ, एक बार जरा कैलकुलेट करके बताओ ये कितना आ जाएगा, 28.45%। सही है ना यहां तक? आ, यानी जब भी कोई परसेंटेज वाला आएगा ना तो खाली वो चीज सोचना, जहां का चेंज दिया है दूसरा जो निकालने बोला है वो कौन बताया। तो सेल से ईबीआईटी तक डॉल बताता है, ईबीआईटी के आगे डीएफएल बताता है, सेल से लास्ट तक डीसीएल बताता है। ठीक है यहां तक। अब आता है क्वेश्चन नंबर 5। तुम लोग बस खाली पहले क्वेश्चन को पढ़ के मेरे को बताओ कि यहां पे किस तरीका से प्रोसीड करेंगे। बस तीन और क्वेश्चन।
X Y Z and company has three financial plans before it. पहला है प्लान वन, अगला है प्लान टू, अगला है प्लान थ्री। कैलकुलेट करना है ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल Leverage यानी DOL and DFL for the firm on the basis of following information. और बताओ highest and lowest value of DCL किसका है, माने डॉल डीएफएल डीसीएल सब निकालना है। आ, कितना यूनिट बनाए दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया हुआ है, सेल मिल जाएगा। मेरा वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दिया हुआ है, वेरिएबल कॉस्ट मिल जाएगा, यानी कंट्रीब्यूशन आ गया। अब मेरा फिक्स्ड कॉस्ट देखो, तीन सिचुएशन है एबीसी, तो कंट्रीब्यूशन तो तीनों सिचुएशन में सेम है, पर फिक्स्ड कॉस्ट तीनों में अलग अलग रहेगा, तो ईबीआईटी भी तीनों में अलग अलग आएगा। अब अगर तीन कंट्रीब्यूशन है, तीन ईबीआईटी, मतलब डॉल भी तीन आएगा, यहां तक आ जाएगा। फिर यहां पे कहानी खत्म नहीं हुआ, अब आगे बोलता है तीन प्लान है, ये तीन सिचुएशन है, फिर बोलता है हर सिचुएशन में तीन तीन प्लान है। पहला प्लान में इक्विटी है पांच हजार, बारह परसेंट डेट पांच हजार। अगले वाले में इक्विटी साढ़े सात पर डिबेंचर पच्चीस सौ, लास्ट वाले में डिबेंचर साढ़े सात हजार। तुम लोग तो ये वाला टेबल क्यों दिया, इससे क्या मिलेगा? आ, इससे क्या मिलेगा? डेट दिया है, डेट माने क्या? डिबेंचर। जब डिबेंचर का वैल्यू दिया हुआ है और साथ में इंटरेस्ट रेट दिया है तो पता है क्या मेरे को मिलने वाला है? इंटरेस्ट का वैल्यू। तुम लोग एक बार इमेजिन कर पा रहे हैं ये कितना कॉलम का टेबल है? नौ। बताओ ये नौ समझ में आया कैसे आया? पहले सिचुएशन ए बी सी तक ईबीआईटी आया, फिर हर सिचुएशन के अंदर में तीन प्लान है। सिचुएशन ए में plan one two three, situation B में plan one two three, situation C में प्लान वन टू थ्री। यानी यहां पे मेरा बन जाएगा नौ सिचुएशन। पहले एक बार ईबीआईटी तक पहुंचते तीन सिचुएशन में, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। तुम लोग एक काम करो, सिचुएशन ए, सिचुएशन बी और situation C, sale minus variable cost, contribution minus fixed cost, EBIT तक पहुंचो। आ, ये जो झमेला है वो तो आ रहा है इंटरेस्ट कैलकुलेट करने में, जो ईबीआईटी के बाद काम आएगा, तो नौ कॉलम बनेगा उसके बाद। तुम लोग एक बार यहां तक कैलकुलेट करके डॉल निकालने का प्रयास करो, फटाफट ट्राई करिए। और सिंस कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी आया हुआ है तो हम लोग आराम से डॉल भी कैलकुलेट कर सकते हैं इस टेबल में। सेल वैल्यू, हाँ बोलो, हाँ ले लो।
आ, पहले निकालते हैं sale value. Selling price per unit है पंद्रह, कितना यूनिट बेचे आठ सौ, आठ सौ इंटू पंद्रह पता है कितना आता है? बारह हजार तीनों में। आ, मेरा वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का दस, तो आठ सौ का क्या आएगा? आठ हजार। आ, यानी मेरा कंट्रीब्यूशन कितना आएगा? चार हजार। मेरा फिक्स कॉस्ट है एक दो तीन, यानी मेरा ईबीआईटी आएगा तीन हजार, दो हजार एंड हजार। पता है इससे मेरे को मिल जाएगा डॉल। और मेरा डॉल कैसे आने वाला है? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, चार हजार बाय तीन हजार, वन पॉइंट थ्री थ्री, चार हजार बाय दो हजार, टू, चार हजार बाय हजार, चार। तो पहला पार्ट तो हो गया डॉल। अब अगला कैलकुलेट करना है डीएफएल, जो एक विशाल टेबल होगा। कारण क्या है? पहला सिचुएशन ये था, पर अब इस सिचुएशन में तीनों प्लान है। फिर अगला सिचुएशन ये है, उसमें तीनों प्लान है। अगला सिचुएशन ये है, उसमें तीनों प्लान है। यानी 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 अगर हम लोग बनाए थोड़ा वैसे, तो सिचुएशन ए में plan one two three, situation B plan one two three, situation C plan one two three. EBIT तक तो देखो मेरे को ऑलरेडी पता है। आ, पहले वाले में था तीन हजार, तो सिचुएशन ए में तीन हजार है, प्लान कुछ भी रहे, सिचुएशन ए में ईबीआईटी तीन हजार है, सिचुएशन बी में दो हजार है, सिचुएशन सी में एक हजार है। आया यहां तक? अब ये ईबीआईटी के बाद मेरे को माइनस क्या करना है? इंटरेस्ट। अब हम चाहेगा ना इंटरेस्ट तुम लोग अपने आप निकालो, ईबीटी अपने आप पहुंचो, लास्ट में कैलकुलेट करना डीएफएल, ठीक है ना?
और प्लान वन में इंटरेस्ट कितना आएगा? पाँच हज़ार का बारह परसेंट, छह सौ। यहां पर आएगा पच्चीस सौ का बारह परसेंट, तीन सौ। यहाँ पे साढ़े सात हज़ार का बारह परसेंट, नौ सौ। तो प्लान वन टू थ्री में इंटरेस्ट आ गया। अब सिचुएशन कुछ भी रहे, प्लान वन टू थ्री में इंटरेस्ट तो वैसे ही आने वाला है। वापस से प्लान वन टू थ्री में इंटरेस्ट तो यही छह सौ, तीन सौ, नौ सौ आएगा। क्या हुआ, कुछ गड़बड़ किया है आप? तो गड़बड़ किया, that's fine, है ना। अब वापस से सिचुएशन सी में भी प्लान वन टू थ्री के अंदर में इंटरेस्ट तो वही रहेगा, क्या रहेगा? छह सौ, तीन सौ, नौ सौ। यानी ईबीटी कितना आ जाएगा? चौबीस सौ, जाएगा सत्ताईस सौ, जाएगा इक्कीस सौ, fourteen hundred, seventeen hundred, eleven hundred, fourteen hundred, seven hundred and hundred, sorry four hundred. Done. EBIT आया हुआ है, डिवाइड करो ईबीटी, मेरे को सीधा क्या मिलता रहेगा हमारा डीएफएल। अब डीएफएल हम लोग आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है ना। ये मतलब हम करने का जरूरत थोड़ी है, आप तुम लोग अपने आप कर लेना EBIT divided by EBT. Still अगर कोई किया तो बता दो ना। 1.25, 1.11, 1.43, thank you. नहीं एक सेकंड, सिचुएशन बी किसमें?
सही है ना? सही है ना यहां तक? चलो डन। अब अगला है एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह, बस दो और। तुम लोग सीएमए इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट का हर एक क्वेश्चन हम लोग कवर कर लिए, मतलब ढंग का, और कोई लल्लू लल्लू नहीं बैठ के नहीं करने कर रहे। आज चलो एक काम करें, अब जरा देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह क्या लिखा हुआ है। The selected financial data for ABC companies for year ending March 2016 are as below. आ, एक बार ना बी को भूल जाओ, एक बार खाली ए को लेके चलते हैं। आ, variable expenses as a percentage of sale है 75%। मेरा इंटरेस्ट का कॉस्ट दिया हुआ है 300, आ, डॉल दिया हुआ है six is to one, DFL दिया है four is to one, six is to one मतलब छह बाय एक यानी सिक्स टाइम्स, और डीएफएल है फोर इज टू वन, चार बाय एक मतलब फोर टाइम्स, और टैक्स का रेट दिया है पचास परसेंट। बनाना है इनकम स्टेटमेंट। अब तुम लोग को ना मैं एक बात बताता है, कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आए ना, कोई तो एक वैल्यू चाहिए इनकम स्टेटमेंट के लिए। तो पहले तो हम लोग हमेशा फॉर्मेट बना देंगे, sale minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus interest EBT minus tax EAT, यहां तक तो बना दिए। अब पूरे क्वेश्चन में देखो भाई, कोई तो एक वैल्यू दे, उसके बिना इनकम स्टेटमेंट बनाएगा कैसे। पहला वाला दिया है 75%, अगला इंटरेस्ट का वैल्यू दिया हुआ है 300 रुपया, चलो ठीक है। अब डॉल दिया है जो इनकम स्टेटमेंट के अंदर तो नहीं आता, डीएफएल दिया है जो इनकम स्टेटमेंट के अंदर तो नहीं आता, और टैक्स का रेट दिया हुआ है 50%। अब मेरा अगला क्वेश्चन उठता है कि इस क्वेश्चन को हम आगे कैसे बढ़ाएं। आ, सेल को एक्स मान के, वो भी एक तरीका है। क्या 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 क्या, हाँ करेक्ट। आ, दो तरीका है, इधर सेल को एक्स मान के कर लो, आ, या अगला तरीका ये सही बोली है। देखो यहां पर क्या दिया है, इंटरेस्ट दिया है ना, और बताओ तो इंटरेस्ट के ऊपर में क्या आता है, ईबीआईटी, उसके नीचे में क्या आता है, ईबीटी। ये क्या चीज का फॉर्मूला था, EBIT बाई ईबीटी, डॉल का थोड़ी था। गुड मॉर्निंग। आ, ये क्या चीज का फॉर्मूला था, डीएफएल का। अब डीएफएल का देखो वैल्यू कितना दिया हुआ है, फोर इज टू वन, यानी चार बाय एक यानी चार। आ, यानी हम लोग आराम से लिख सकते हैं ईबीआईटी बाई ईबीटी है चार। तुम लोग लिख तो दिए ना ईबीआईटी का ठिकाना ना ईबीटी का ठिकाना, क्या करें लिखकर, घबराओ मत। आ, ईबीआईटी ना पता ना ईबीटी पता। ईबीआईटी को अगर एक्स माने तो ईबीटी क्या आएगा, एक्स माइनस तीन सौ, तो एक्स माने तो ईबीटी आएगा एक्स माइनस तीन सौ।
हाँ वही तुम किए ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट, मतलब यहाँ पे एक्स की जगह तुम खाली ऐसी लिखना चाह रही है ईबीआईटी, लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। EBIT divided by EBIT minus interest, हम बस खाली ईबीआईटी को एक्स बोल दिया, कोई दिक्कत नहीं है। आप जैसे ही सॉल्व करेंगे देखो मेरे को क्या मिल जाएगा, एक्स का वैल्यू कितना, एक्स फोर हंड्रेड आएगा। क्या बात है, आप लोगों का मैथ्स इतना अच्छा कैसे हो गया? तो आज तक तुम लोगों का बहुत मजा लिया था। अगर तुम लोग सॉल्व करेगा तो देखो एक्स का वैल्यू आ जाना चाहिए चार सौ, मेरे को नहीं पता ये बोल रही है चार सौ है ना। आ, ईबीआईटी आया चार सौ, इंटरेस्ट है तीन सौ, यानी ईबीटी आ गया सौ रुपया। टैक्स देना है इसका पचास परसेंट यानी पचास, यानी पता है ईएटी क्या आ जाएगा पचास, सौ का पचास परसेंट टैक्स दी यानी आया पचास। अब मेरे को ऊपर चलना है, अब जब ऊपर चलना है तो क्वेश्चन उठता है ऊपर हम लोग कैसे चले। आ, तुम लोग बताओ ईबीआईटी आया हुआ है, अब मेरे को ना ऊपर की तरफ बढ़ना है, अब हम कौन सा Leverage का फॉर्मूला यूज करें? ड्यूएल, और ड्यूएल कितना है सिक्स, और ड्यूएल का फॉर्मूला क्या है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी जो है सिक्स, ईबीआईटी पता है कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी है छह, ईबीआईटी का वैल्यू है चार सौ, यानी कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा छह इंटू चार सौ कितना मिल जाएगा चौबीस सौ। यानी हमारा फिक्स कॉस्ट कितना आएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड, ये है फोर हंड्रेड, तो बीच का बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा दो हजार। ठीक है, यहां तक अभी भी लाइफ में चैलेंज बचा हुआ है, सेल और वेरिएबल कॉस्ट बचा हुआ है। अब वेरिएबल कॉस्ट दिया है seventy five percent of sale, मेरा वेरिएबल कॉस्ट दिया हुआ है seventy five percent of sale. आ, मेरा वेरिएबल कॉस्ट अगर seventy five percent of sale है तो अगर सेल सौ रुपया है तो वेरिएबल कॉस्ट सेवेंटी फाइव रुपया है। ये अगर सौ है तो वेरिएबल कॉस्ट सेवेंटी फाइव है, तो पता है कंट्रीब्यूशन पच्चीस हो जाएगा, यानी ये पच्चीस के बराबर है तो सौ का वैल्यू क्या? समझ में आया क्या बोला? चौबीस सौ पच्चीस के बराबर है तो डिवाइड बाय पच्चीस, तो सौ का वैल्यू क्या है इंटू सौ। कैलकुलेट करो कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, यानी मेरा वेरिएबल कॉस्ट कितना आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर सात हजार दो सौ। सही है ना? आ, ये ए का हम लोग साथ में डिस्कस करते हुए किए, अब हम चाहेगा ना तुम लोग बी का अपने आप करने का ट्राई करो ताकि एक बार प्रैक्टिस हो जाए। तुम लोग देखो सीधा बी का सेल वैल्यू बताना, सेल वैल्यू राइट मतलब सब राइट हो गया होगा।
अभी हम जस्ट मिटाए एक, एक मिनट। आ, देखो मेरा कंट्रीब्यूशन था 2400, आ, वेरिएबल कॉस्ट था 75% ऑफ सेल। अगर सेल वैल्यू को 100 माने तो वेरिएबल कॉस्ट इसका 75% मतलब 75, आ, यानी कंट्रीब्यूशन क्या बचेगा 100 माइनस 75, 25, यानी 2400 है 25 के बराबर तो 100 का वैल्यू क्या, 2400 है 25 के बराबर तो 100 का वैल्यू क्या। एक बार फटाफट कैलकुलेट करना। 8000 सेल आया क्या, देखते हैं। इंटरेस्ट का वैल्यू है 1000। अब जैसे इंटरेस्ट का वैल्यू है फाइनेंशियल नेचर का है, डीएफएल यूज करो। डीएफएल कितना है टू इज टू वन, तो ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी है टू इज टू वन, यानी टू टाइम्स। अब ईबीआईटी नहीं पता, अगर एक्स माने या एक्स एक्स का जरूरत ही नहीं है। ईबीआईटी की जगह क्या लिख देते हैं, ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट। आ, जैसे ही सॉल्व करेंगे पता है इससे मेरे को ईबीआईटी का वैल्यू आ जाएगा, जो कितना बोला कितना आएगा, ये आएगा 2000। तो ईबीटी कितना आ जाएगा 1000, टैक्स देंगे 50% मतलब 500, यानी ईएटी क्या बचेगा 500। ठीक है यहां तक। अब जरा उल्टा चलने का बारी आया। आज जब उल्टा चल रहे हैं तो देखो ईबीआईटी पता है मेरे को, कंट्रीब्यूशन निकालना है, यानी इसके लिए मेरा कौन सा फॉर्मूला यूज होने वाला है, डॉल का। आ, डॉल कितना दिया हुआ है टू इज टू वन, फॉर्मूला क्या है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। कंट्रीब्यूशन का कोई ठिकाना नहीं पर ईबीआईटी का ठिकाना है 2000, तो कंट्रीब्यूशन क्या आएगा दो इंटू दो हजार चार हजार, यानी मेरा फिक्स कॉस्ट क्या आएगा दिस और इसके बीच का डिफरेंस 2000। अब कैलकुलेट करना है मेरे को ये सेल वैल्यू। वेरिएबल कॉस्ट कितना है 50% ऑफ सेल। अगर सेल को माने 100 रुपया तो वेरिएबल कॉस्ट है इसका 50% मतलब 50, आ, यानी कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा बाकी 50। तो भैया ये अगर 50 के बराबर है तो 100 का वैल्यू क्या, 4000 अगर 50 के बराबर है तो 100 का वैल्यू कितना आ जाएगा, आठ हजार। तो वेरिएबल कॉस्ट कितना आएगा? बैलेंसिंग फिगर चार हजार। सही है ना यहां तक? आ, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर छह। अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर सात। क्लियर है ना ये वाला? अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है, सब इनकम स्टेटमेंट बना कर दे दिया। Sale minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus interest EBT, तो सब बना कर दे दिया। करना क्या है? Using the concept of financial leverage, by what percentage will the taxable income increase if EBIT increase by 6%? आ, मेरा पहला क्वेश्चन उठता है टैक्सेबल इनकम का मतलब क्या? वो इनकम जिस पे टैक्स लगता है। तुम लोग बताओ तो इनमें से किस चीज के ऊपर भी हम लोग टैक्स कैलकुलेट करते हैं? ईबीटी पे निकालते हैं। तो टैक्सेबल इनकम मतलब क्या होता है? ईबीटी। यानी बताता है अगर ईबीआईटी 6% चेंज हुआ तो बोलो ईबीटी कितना चेंज होगा। तो पहले याद करो ये कौन सा Leverage बताएगा। सेल से ईबीआईटी तक डॉल पहुंचाया, ईबीआईटी से आगे कुछ भी जाना है डीएफएल पहुंचाएगा। हम क्यों बैठ के बात डिस्कस किया तो लिखा हुआ है using the concept of DFL. तो पहले मेरे को डीएफएल निकालना है, अगले वाले में डॉल निकालना है और लास्ट वाले में डीसीएल। तो पहले डॉल डीएफएल डीसीएल निकाल लेते हैं, बाद में सारा परसेंटेज कैलकुलेट करते रहेंगे। पहले एक बार डॉल डीएफएल डीसीएल पास में निकाल लेते हैं। पहले डॉल डीएफएल डीसीएल हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, एक लाख चालीस बाई चालीस कितना होएगा? एग्जैक्ट थ्री पॉइंट फाइव आया, ठीक है। और डीएफएल है EBIT by EBT 1.14 times, और डीसीएल आने वाला है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी 3.99 की जगह 4 लिख सकते हैं, ठीक है। आ गया ये। अब मेरे को बोलना है using the concept of DFL, और मान लो ये वर्ड यूज नहीं भी करता तब भी हम लोग कर सकते थे। आ, क्या बोला यहाँ पे कैलकुलेट करने के लिए? By what percentage will the taxable income मतलब ईबीटी इंक्रीज अगर ईबीआईटी 6% बढ़े। तो ईबीआईटी के चेंज होने पे ईबीटी कितना चेंज हो रहा है वो निकालना है। अब ईबीआईटी से ईबी, ईबीआईटी के बाद का सारा सफर बताता है डीएफएल, यहां से यहां तक पहुंचाता था डीओएल, और यहां से यहां कौन बताता है? डीसीएल। डीएफएल कितना निकाले थे? 1.14। यानी अगर ईबीआईटी 1 चेंज होता है तो ईबीटी चेंज होगा 1.14। अब हमारे क्वेश्चन में ईबीआईटी 6% चेंज हुआ तो ईबीटी कितना चेंज होगा? 6 इंटू 1.14 कितना आएगा? 6.84%। तो पहले वाले का आंसर आ जाएगा 6.84%। ठीक, आ, ये एक तरीका था, इसको कैलकुलेट करने का एक और तरीका हो सकता था। ईबीआईटी को 6% बढ़ाना है तो 40,000 को 6% बढ़ाते, 40,000 को 6% बढ़ाते, पता है कितना आ जाता? 42,400, है ना। आ, पर इंटरेस्ट तो मेरा सेम ही रह जाता 5,000, यानी ईबीटी अब कितना हो जाता? 37,400। तो देखो पहले जो 35,000 था अब ये 37,400 हुआ, यानी कितना रुपया बढ़ गया? 2,400 डिवाइडेड बाय पहले कितना था 35,000, परसेंटेज के लिए इंटू 100। एक बार कैलकुलेट करो कितना आएगा? 6.84। तो और बाई चांस एग्जाम में ये सब ध्यान ना आए तो इनकम स्टेटमेंट में तो चेंज करके कुछ भी कर ही सकते हैं हम लोग। ठीक, अब हम चाहेंगे पार्ट बी आप लोग स्वयं करें। अब using the concept of operating leverage, by what percentage will EBIT increase if there is 10% increase in sale? Sale के 10% बढ़ने पे ईबीआईटी कितना बढ़ेगा? तो पहले हमेशा बाजू में लिख देना चाहिए सेल के चेंज होने पे ईबीआईटी कितना चेंज होगा वो निकालना है। सेल के चेंज होने पे ईबीआईटी कितना चेंज होगा वो निकालना है। पहले जरा सोचेंगे ये कौन सा Leverage बताता है, डॉल। डॉल कितना आया था? 3.5। यानी अगर सेल 1 चेंज होगा तो वेरिएबल कॉस्ट भी 1 चेंज होगा, कंट्रीब्यूशन भी 1 चेंज होगा, फिक्स कॉस्ट सेम रह जाएगा, यानी ईबीआईटी 1 से ज्यादा कितना, जो डॉल ने बताया 3.5। तो एक के बढ़ने पे 3.5 चेंज हुआ, एक के बढ़ने में 3.5, तो 10 के बढ़ने में कितना चेंज होने वाला है? 10 इंटू साढ़े तीन कितना आ जाएगा? 35%। आ, ये पहला तरीका, या अगला तरीका इनकम स्टेटमेंट बना के कर लो। इनकम स्टेटमेंट से करते तो क्या करते, सेल 10% इंक्रीज हुआ तो जो 2 लाख रुपया है वो 10% बढ़ गया, यानी 2 लाख बीस हो गया। अगर सेल 10% बढ़ेगा तो वेरिएबल कॉस्ट भी 10% बढ़ेगा, तो 60,000 की जगह 66,000 हो गया, आ, यानी कंट्रीब्यूशन आ जाएगा 154। पर मेरा फिक्स कॉस्ट तो देखो 1 लाख ही रहेगा, यानी पता है ईबीआईटी कितना आ जाएगा? 54। तो देखो ईबीआईटी जो पहले 40,000 था वो 54 हो गया, यानी कितना रुपया बढ़ा? चौ-, 40,000 की जगह 54,000 यानी 14,000 बढ़ा, डिवाइडेड बाय पहले कितना था 40,000, परसेंटेज के लिए इंटू 100। एक बार कैलकुलेट करो कितना आ जाएगा? 35%।
Part C, using the concept of leverage, ये बढ़िया है, ये नहीं बताया कौन सा Leverage, डॉल है, डीएफएल है, डीसीएल, बोले using the concept of leverage by what percentage will the taxable income, वो इनकम जिसपे टैक्स लगता है यानी EBT, increase if the sale increase by 6%। आ, यहां पे बोला है कि बताओ सेल अगर 6% बढ़े तो ईबीटी कितना परसेंट बढ़ेगा। ये कौन सा Leverage बताएगा? डीसीएल। तो सेल के चेंज होने पे ईबीटी कितना चेंज होगा ये डीसीएल बताएगा। डीसीएल कितना निकाला हुआ था? 4। यानी अगर सेल 1 चेंज होता है तो ये 4 चेंज होता है, और यहां पे सेल को चेंज करना था 6, तो ये कितना चेंज होगा? 6 इंटू 4 24%। जनरली ये सब क्वेश्चन से आदमी डरता है, ये परसेंटेज वाला बड़ा लफड़ा वाला चीज होता है, इसीलिए आज हम लोग हर क्वेश्चन में परसेंटेज डाल दिए। ये तो बार बार प्रैक्टिस करें, और जहां पे भी अटको घबराना मत, इनकम स्टेटमेंट बना लेना। सेल यहां पे 6% बढ़ा तो 2 लाख को अगर 6% बढ़ाए 2,12,000 हो जाएगा। मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी 6% बढ़ जाएगा। 60,000 को 6% बढ़ाए 3600 बढ़ा, सही बोली थी, 60,000 था, 3600 बढ़ के 63,600 हुआ। आ, यानी मेरा कंट्रीब्यूशन कितना आ जाएगा? 148,400। पर ध्यान देना मेरा फिक्स्ड कॉस्ट तो सेम रह जाएगा 1 लाख, यानी ईबीटी कितना आएगा? 48,400। आ, ध्यान देना इंटरेस्ट भी सेम रह जाएगा 5,000, यानी ईबीटी कितना आएगा? 43,400। अब मेरे को निकालना था कितना परसेंट ईबीटी में बदलाव आया, 35,000 की जगह 43,400 हो गया, तो कितना बढ़ा? 8,400 डिवाइडेड बाय पहले कितना था 35,000, परसेंटेज के लिए इंटू 100, कितना आएगा एग्जैक्ट? 24%। सही है ना यहां तक? तो आप लोग का इंस्टीट्यूट का तो देखो सारा क्वेश्चन हो गया। अब एक काम करें, हम लोग एक दो और ऐसे क्वेश्चन करें, एक दो और मिसलेनियस क्वेश्चन। हम पता है प्रेफरेंस डिविडेंड वाला जानबूझ के इसलिए नहीं बताया क्योंकि तुम लोग इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट में एक भी क्वेश्चन वैसा नहीं है। अगर still by chance preference dividend आ जाता तो जो मेरा डीएफएल का फॉर्मूला था, एक सेकंड, डीएफएल का फॉर्मूला नॉर्मली क्या था? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय, तो पता है अगर बाई चांस प्रेफरेंस डिविडेंड आता तो फॉर्मूला क्या होता? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी तक तो था, एक और खर्चा माइनस करना पड़ जाएगा प्रेफरेंस डिविडेंड। पर ये प्रेफरेंस डिविडेंड ना आफ्टर टैक्स आता है और ये सब कुछ बिफोर टैक्स है, तो कोई भी आफ्टर टैक्स वाले को बिफोर टैक्स बनाना है डिवाइड किससे करना पड़ता है? 1 माइनस टैक्स रेट। बस इतना ही बदलाव था और कुछ नहीं। आ, अब एक काम करें हम लोग एक क्वेश्चन ना तुम लोग और करो, एक सेकंड रुको, वो क्वेश्चन किधर है?
एक, एक सेकंड, एक सेकंड, बस एक सेकंड रुको, हम बताते हैं क्या करेंगे। हम जो खोज रहा था ना भूल जाएगा क्या खोज रहा था। हाँ अब बोलो तुम क्या बोल रही है। आ, अगर बाई चांस ये क्वेश्चन आएगा तो तुम बोल रही है कि हम लोग क्या पूरा इनकम स्टेटमेंट बनाकर दिखाएँगे। देखो आ, अगर बाई चांस खाली इतना सा क्वेश्चन आया ना, कोई इनकम स्टेटमेंट का जरूरत नहीं है, खाली एक लाइन ऐसे लिखना काम हो जाएगा। पहले डॉल डीएफएल डीसीएल निकाले, उसके जैसे पहले वाले में ईबीआईटी के चेंज होने पे ईबीटी कितना चेंज हुआ, तो हम जैसे लिखा ना ईबीआईटी वन, ईबीटी कितना परसेंट, तो छह के अगेंस्ट में कितना, काम खत्म। पर देखो लास्ट में लिखा है also verify results in view of the above figure. अगर बोले ना वेरीफाई करके दिखाओ तो फिर वापस इनकम स्टेटमेंट बना बना के वेरीफाई करके दिखाना पड़ेगा। अगर ये लाइन नहीं बोलता तो वेरीफाई करके नहीं दिखाते, खाली आंसर लिखते। वेरीफाई करने बोले तो करके दिखाना पड़ेगा। ठीक, अब एक काम करो, एक बार ना तुम लोग बस खाली ये जो पहला वाला ये क्वेश्चन का जो कंपनी ए वाला पार्ट है ना, एक बार खाली इतने को करने का ट्राई करो। ये क्वेश्चन करने का कारण खाली एक लाइन है, पता है क्या? मार्जिन ऑफ सेफ्टी। वो तो जैसे ही मार्जिन ऑफ सेफ्टी आया क्या करना है, आ, डॉल आएगा। आ, डॉल कैसे आएगा? One divided by margin of safety. अगर बाई चांस क्वेश्चन में मार्जिन ऑफ सेफ्टी रहे, हाँ हम बता दें, वैसे तो फॉर्मूला कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी है, पर हम बोला अगर by chance margin of safety आए तो ये इंडिकेट कर रहा है कि भाई तुम डॉल निकाल ले। कैसे निकाल ले? One divided by margin of safety करके। तो one divided by point two कितना होता है? फाइव। बस मार्जिन ऑफ सेफ्टी का काम हो गया। तो देखो इंटरेस्ट का वैल्यू दिया है, डीएफएल दिया है, डॉल दिया है, पीवी रेशियो दिया है एंड टैक्स रेट दिया है। एक बार जरा तुम लोग करने का ट्राई करो, अब हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन अभी जस्ट किए थे कुछ देर पहले। पहले इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट बना देंगे।
एकमात्र वैल्यू दिया हुआ है इंटरेस्ट का तीन हजार। अब ये इंटरेस्ट फाइनेंशियल नेचर का चीज था तो मेरे को फाइनेंशियल Leverage के साथ ही आगे बढ़ना है। और मान लो इस क्वेश्चन में ना इंटरेस्ट की जगह एक बात, ए, सुनो ना, सुनो ना, और मान लो इंटरेस्ट की जगह यहाँ पे वर्ड फिक्स्ड कॉस्ट देता, तुम लोग फिक्स्ड कॉस्ट लिखते तो बताओ कौन से Leverage के साथ आगे बढ़ते? डीओएल के साथ। यानी जो चीज जो रेलेवेंट है उसी के साथ आगे बढ़ना है। और डीएफएल कितना है? चार। फॉर्मूला क्या है? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी चार। अब ईबीटी की जगह क्या लिखेंगे? ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना था? तीन हजार। आ, जैसे ही सॉल्व करेंगे भाई तुम ही लोग बताओ कितना आएगा। कोई अगर ईबीआईटी निकाला है तो बताओ ना। ये आ जाएगा चार हजार, यानी ईबीटी आ गया एक हजार। टैक्स का रेट दिया है पैंतालीस परसेंट, यानी जितना कमाए थे एक हजार, इसका पैंतालीस परसेंट टैक्स देंगे, यानी साढ़े चार सौ। ईबीआईटी आ जाएगा साढ़े पांच सौ। नॉर्मल बात। अब मुझे उल्टा चलना है। अब उल्टा चलना है तो ईबीआईटी पता है मेरे को बैक कैलकुलेशन करके कंट्रीब्यूशन में आना है, तो इसके लिए मेरे को डॉल चाहिएगा। डॉल का फॉर्मूला क्या है? Contribution by EBIT, contribution divided by EBIT. और डॉल देखो हम लोग कितना निकाले थे, पांच। ईबीआईटी आया हुआ है चार हजार, वैल्यू पुट कर दो, कंट्रीब्यूशन आएगा पांच इंटू चार हजार, बीस हजार। यानी मेरा फिक्स कॉस्ट आएगा बैलेंसिंग फिगर सोलह हजार। सही है ना? अब और उल्टा चले, अब पीवी रेशियो दिया हुआ है पच्चीस परसेंट। पीवी रेशियो का याद है फॉर्मूला क्या था? पीवी रेशियो फिक्स कॉस्ट, हाँ, आ कंट्रीब्यूशन बाय सेल इंटू सौ। देखो कंट्रीब्यूशन पता है तो मेरे को अपने आप सेल मिल जाएगा। आ, कंट्रीब्यूशन बाय सेल इंटू सौ दिया हुआ है पीवी रेशियो पच्चीस, कंट्रीब्यूशन कितना निकाले हैं बीस हजार डिवाइडेड बाय सेल इंटू सौ इक्वल टू पच्चीस। एक काम करें, सेल को ले जाते हैं इधर, पच्चीस को ले जाते हैं इधर, तो बीस हजार इंटू सौ बाय पच्चीस कितना आ जाएगा? अस्सी हजार। यानी वेरिएबल कॉस्ट कितना आ जाएगा? साठ हजार। सही है ना यहां तक? पक्का? करते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। आ क्वेश्चन नंबर थ्री, ये क्वेश्चन क्वेश्चन नहीं, जबरदस्त क्वेश्चन है, ये गजब का क्वेश्चन, मतलब इसके अंदर में है। देखो बहुत बढ़िया question. Sale revenue of TM Excellence Limited at the rate 20 per unit is 20 lakh. Sale value, मान लो एक पेन को बेचते हैं 20-20 के रेट में, सेल वैल्यू कितना है 20 लाख। आ, मेरा कंट्रीब्यूशन कितना है 10 लाख। सेल है 20 लाख, कंट्रीब्यूशन है 10 लाख, यानी बताओ क्या मिल जाएगा बीच में? वेरिएबल कॉस्ट। तो सेल वैल्यू 20 लाख था, कंट्रीब्यूशन 10 लाख था, आ, यानी वेरिएबल कॉस्ट कितना आया हुआ है 10 लाख। अब बोलता है at the present level of output डॉल दिया हुआ है 2.5 और डॉल दिया हुआ है 2.5, डॉल का फॉर्मूला कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी है 2.5। अब कंट्रीब्यूशन का वैल्यू देखो दिया हुआ है, तो पता है इससे मेरे को अपने आप क्या मिल जाएगा? ईबीआईटी का वैल्यू। कंट्रीब्यूशन की जगह 10 लाख लिख देते हैं, तो हमारा ईबीआईटी गया इधर, ये गया इधर, तो ईबीआईटी क्या आएगा 10 लाख डिवाइडेड बाय 2.5 कितना आ जाएगा 4 लाख। आ, यानी पता है मेरा फिक्स्ड कॉस्ट कितना आ जाएगा 6 लाख। तो बोले वो इजी तो क्वेश्चन चल रहा था, क्या फालतू में इसका हाइप बनाए, आगे बढ़ो। The number of equity shares 1 lakh, EPS निकालने में काम आएगा, half by number of shares. Tax का रेट दिया हुआ है 50%, okay, and the rate of interest on debentures दिया है 16%। इंटरेस्ट जो भी देंगे डिबेंचर का वैल्यू का 16% होगा। तो भाई डिबेंचर का वैल्यू बता दो, क्वेश्चन तुरंत खत्म हो जाएगा, पर वही तो नहीं बताया। अब आगे बोलता है कैलकुलेट करो ईपीएस जब सेल वैल्यू 20 लाख है, यानी इसी समय ईपीएस निकालो एंड अमाउंट ऑफ डिबेंचर निकालो। डिबेंचर का वैल्यू भी बोलता है कैलकुलेट करो। कब कब if a 25% decline in sale will wipe out EPS. खाली ये मार्क्ड पोर्शन का अगर मतलब समझ गया तो क्वेश्चन खत्म। बताइए जो हाईलाइटेड पोर्शन है इसका मतलब क्या? If a 25% decline in sale will wipe out EPS, यानी अगर सेल वैल्यू 25% कम हो जाए तो ये ईपीएस को वाइप आउट कर देगा। वाइप आउट का मतलब क्या होता है? ये एक अंग्रेजी शब्द है, आप लोग इंग्लिश मीडियम से पढ़े हुए हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं आपको इसका मतलब पता होगा। वाइप आउट, खत्म, सही बोल रहा है। और अगर बाई चांस कोई चीज खत्म हो गया, कोई चीज खत्म हो गया तो उसका वैल्यू क्या बचा? कुछ नहीं। कुछ नहीं को मैथ्स में क्या बोलते हैं? जीरो। यानी हम क्या बोलना चाहा, क्वेश्चन में क्या लिखा है, अगर सेल 25% कम हो जाए तो ईपीएस खत्म हो जाएगा, खत्म मतलब जीरो हो जाएगा। अब इसको करने का दो तरीका है। सेल अगर 25% कम होता है तो ईपीएस में मान लो जो भी पहले वैल्यू था वो जीरो हो गया, मतलब वो 100% खत्म हो गया।
सेल 25 परसेंट कम हुआ, ईपीएस 100 परसेंट खत्म हुआ। बताओ तो सेल से ईपीएस तक, सेल से ईपीएस तक कौन पहुंचाता है? डीसीएल। तो बताइए डीसीएल कितना आएगा? ईपीएस खत्म हो गया यानी 100 परसेंट कम हो गया, तो 100 परसेंट चेंज हुआ। अगर सेल चेंज हो रहा है 25 परसेंट यानी डीसीएल कितना आ जाएगा? फोर टाइम्स। खाना लाजवाब क्वेश्चन। आज यानी डीसीएल कितना आ जाएगा? फोर टाइम्स। अगर डीसीएल मिल गया तो क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी होता है डीसीएल, कैलकुलेट करो क्वेश्चन डन। आज यानी वाइप आउट ईपीएस माने ईपीएस का जो भी वैल्यू था वो जीरो हो गया, और कोई भी वैल्यू अगर जीरो हो गया मतलब ये हंड्रेड परसेंट कम हो गया। तो सेल के 25 चेंज होने पे अगर ईपीएस 100 परसेंट कम हो गया, ये क्या बता देगा मेरा डीसीएल। ठीक, एक बार क्या तुम लोग मेरे को ईबीटी बता पाएगा? डीसीएल क्या था? कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी जो आया हुआ है चार, कंट्रीब्यूशन निकाले थे दस लाख, वैल्यू पुट करो, क्या मिल जाएगा ईबीटी कितना आएगा? दो लाख पचास। यानी अब मेरे को इंटरेस्ट बैलेंसिंग फिगर मिलेगा, ये चार लाख है, ये दो लाख पचास है, यानी इंटरेस्ट कितना आ जाएगा? एक लाख पचास। अब ये दो पचास पे पचास परसेंट टैक्स दे देंगे तो इसका आधा टैक्स दिए, बाकी आधा बचा है। इनकम स्टेटमेंट बन गया। आ, कैलकुलेट करने क्या बोला था? Earnings per share. Earnings per share क्या होता है? जो लास्ट में बचे one lakh twenty five thousand निकालना है पर शेयर, तो डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ शेयर, और नंबर ऑफ इक्विटी शेयर कितना था? एक लाख। तो one lakh twenty five thousand divided by one lakh, मेरा अर्निंग्स पर शेयर पता है कितना आ जाएगा? वन पॉइंट टू फाइव पर शेयर। और एक और चीज निकालने बोला है, बताओ डिबेंचर का वैल्यू क्या होगा? तुम लोग क्या डिबेंचर का वैल्यू बता पाएगा? इंटरेस्ट का अमाउंट आ गया और इंटरेस्ट का रेट था सोलह परसेंट। इंटरेस्ट देना है एक लाख पचास हजार और इंटरेस्ट का रेट था सोलह परसेंट, तो इससे डिबेंचर का वैल्यू नहीं मिल जाएगा? बताओ कैसे निकालेगा? आ, मेरा जो भी डिबेंचर का वैल्यू था उस पर सोलह परसेंट इंटरेस्ट देना है। आ, जो इंटरेस्ट का वैल्यू कितना है? एक लाख पचास, तो डिबेंचर का वैल्यू कितना आएगा? एक लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय सोलह percent, nine thirty seven five hundred. ठीक, अब देखो ये ना झमेला ये था कि ये सोच पाना ना एग्जाम में ये वाला पार्ट थोड़ा डिफिकल्ट होता। तब इसको करने का पता है एक और तरीका क्या था? बोले क्या था? यहां लिखा है 25 percent decline in sale will wipe out EPS. अगर सेल 25 परसेंट कम हो तो ईपीएस जीरो हो जाएगा। ईपीएस जीरो कब होगा? जब ईएटी भी जीरो हो जाएगा। और ईएटी जीरो कब होगा? जब ईबीटी भी जीरो रहेगा।
ईएटी जीरो है तभी तो ईपीएस जीरो होगा, और ईएटी जीरो कब आएगा? जब ना टैक्स देना है ना ईबीटी बचा है। कि और मान लो यहाँ पे कुछ भी वैल्यू आएगा तो आधा टैक्स आधा तो बच जाएगा, तो ये जीरो तभी रहेगा ना जब ईबीटी भी जीरो रहे। अब ईबीटी भी जीरो रहे, यहाँ तक पहुँच गए, सेल 25% कम हुआ तो 20 लाख को अगर 25% कम करेंगे ये वैल्यू आएगा 15 लाख, तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी 25% कम होगा, ये वैल्यू आएगा 7.5 लाख। यानी पता है कंट्रीब्यूशन क्या आएगा? 7.5। पर फिक्स्ड कॉस्ट क्या रह जाएगा? 6 लाख। ईबीआईटी कितना आएगा? 1.50, और ये वैल्यू जीरो है, इंटरेस्ट क्या आ जाएगा? बैलेंसिंग फिगर एक पचास माइनस जीरो एक पचास। तो ये करने के एक और तरीका था। डन। तो इसी के साथ हमारा एक क्वेश्चन भी होता है खत्म, एंड हमारा एक चैप्टर का पूरा पूरी रिवीजन होता है खत्म। आ, यानी इन शॉर्ट चैप्टर में क्या था? पहले था income statement, sale minus variable cost, contribution minus fixed cost, EBIT minus interest EBT, minus tax EAT, minus preference dividend आफेश। अगर by chance earnings per share निकालने बोले तो आफेश बाय नंबर ऑफ शेयर्स, अगर आरओई निकालने बोले आफेश by equity share capital into hundred, doll बोलेगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, डीएफएल बोलेगा ईबीआईटी बाय ईबीटी, डीसीएल बोलेगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी। अब अगर बाय चांस हमारा प्रेफरेंस डिविडेंड आता है तो डीएफएल के फॉर्मूला में एक चेंज आता है, वो क्या हो जाएगा? ईबीआईटी बाय ईबीटी तक तो था, माइनस क्या हो जाएगा? Preference dividend by one minus T. आ, एक आ, छोटा सा और बात, अब अगर बाई चांस हमारे क्वेश्चन में इंटरेस्ट का वैल्यू दे तो डीएफएल को यूज करना चाहिए मिसिंग फिगर प्रॉब्लम में। अगर फिक्स्ड कॉस्ट का वैल्यू दे तो डीओएल को यूज करना चाहिए। आ, एक परसेंटेज वाला बात था, परसेंटेज वाला बात क्या था, तुम लोग बताओ सेल से ईबीआईटी तक कौन पहुंचाएगा, ईबीआईटी से लास्ट लाइन तक कौन पहुंचाएगा, और सेल से लास्ट लाइन तक कौन पहुंचाएगा? डीसीएल। बस कुल मिला के पूरे चैप्टर में इतना सा बात था। एक और बात, अगर मार्जिन ऑफ सेफ्टी आ गया तुम लोग आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं डॉल one divide by margin of safety. That's it, done. हमारा पहला चैप्टर का रिवीजन होता है खत्म।